Hello students, today let's start the poem Chivvy of Honeycomb. Chivvy का मीन्स होता है नसीहत देना। जैसे हम किसी को नसीहत देते हैं कोई काम करने के लिए, कुछ भी करने के लिए, सारा दिन लगातार किसी को नसीहत देते रहना। जैसे बड़े लोग होते हैं घर में, पेरेंट्स होते हैं, बड़े भाई बहन होते हैं, वो अपने छोटे भाई बहनों को और पेरेंट्स अपने बच्चों को नसीहत देते रहते हैं कि ऐसे मत बैठो, ऐसे मत खाओ, यहाँ मत जाओ, वहाँ मत खेलो, ये मत करो, ऐसा करो, वैसा करो, ये सारी नसीहतें देते रहते हैं। तो आप बताइए बच्चों, क्या तुम्हारे अनुभव में भी ऐसी होता है, तुम्हारे बड़े तुम्हें नसीहत देते रहते हैं? हम्म? इस पोएम को पढ़ते हैं और फिर अनुभव करते हैं कि क्या हमारे बड़े हमें ऐसी ही नसीहत देते हैं। Grown up say things like. Grown up means बड़े लोग। बड़े लोग से थिंग्स लाइक ऐसी बातें कहते हैं। लाइक जैसे स्पीक अप मीन्स स्पष्ट बोलो। Don't talk with your mouth full. Don't talk बातें मत करो, विद योर माउथ फुल भरे हुए मुंह से, या अपने भरे हुए मुंह से बातें मत करो या बोलो मत। डोंट स्टेयर घूरो मत। Don't point means, point means निशाना, उंगली से निशाना मत लगाओ या मत करो। डोंट पिक योर नोज अपनी नाक में उंगली मत करो। ऐसी नसीहत देते हैं ना, टोकते हैं ना बच्चों को, टोकते हैं पेरेंट्स आपके। और क्या बोलते हैं आगे? सिट अप उठ कर बैठो। से प्लीज कृपया बोलो। लेस नॉइज शोर कम करो। Shut the door behind you अपने पीछे दरवाज़ा बंद करो। डोंट ड्रैग योर फीट अपने पैर मत ड्रैग करो, अपने पैर में मत घसीटो। हैवंट यू गोट अ हैंकी क्या तुम्हारे पास रुमाल नहीं है। Take your hands out of your pockets अपने हाथ जेब से बाहर निकालो। तो ये नसीहत ऐसी हमेशा बड़े लोग देते रहते हैं। आगे क्या देते हैं?
Pull your socks up, अपने मोजे ऊपर करो। स्टैंड अप स्ट्रेट मीन्स सीधे खड़े हो। से thank you, धन्यवाद कहो। Don't interrupt, बीच में मत बोलो। No one thinks you are funny, कोई नहीं सोचता कि तुम मजाकिया हो। Take your elbow off the table, अपनी कोहनी को मेज से हटाओ। Can't you make your own mind up about anything, क्या तुम किसी बात पर अपना मन नहीं बना सकते हो या कोई निर्णय नहीं ले सकते हो? माइकल रोशन, माइकल रोशन ने कहा। इसमें कुछ नोट्स भी दिया गया था स्टार्टिंग में कि एक बार जब माइकल फाइव इयर्स के थे तो उनकी माता उनको एक पास के स्कूल में एडमिशन के लिए लेके गई और उनके टीचर ने उनसे पूछा कि what does your mother call you at home, कि तुम्हारी माता तुम्हें घर पर क्या कह के बुलाती है? चाइल्ड, बच्चे। तो माइकल ने जवाब दिया माइकल डोंट मीन्स माइकल मत। केम द कॉन्फिडेंट रिप्लाई, उसने पूरे उत्साह और विश्वास के साथ ये जवाब दिया कि माइकल डोंट मीन्स मत, कि माइकल डोंट डू दिस, मतलब ये कहती हैं ये मत करो, वो मत करो, ऐसा ना करो, या नसीहत देते रहते हैं। और लास्ट में क्या डिसीजन आता है, फिर बच्चों से क्या कहा जाता है कि क्या तुम अपना कोई डिसीजन, अपना कोई निर्णय नहीं ले सकते हो। और जबकि सारी उम्र बचपन से जब तक बच्चा बड़ा होता है पेरेंट्स उनको नसीहत देते रहते हैं और बाद में उनसे कहते हैं कि तुम अपना निर्णय खुद नहीं ले सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, ये थी माइकल रोशन की poem. Okay, thank you, take care.